Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Chain Coupling के बारे में, जिसे कि Roller Chain Coupling भी कहा जाता है। हम जानेंगे कि आखिर Chain Coupling क्या होता है और उसके पार्ट्स क्या-क्या होते हैं और कैसे काम करता है। इसके साथ में हम ये भी जानेंगे कि उसके कुछ स्पेशल फीचर्स, जिसे कि आप एडवांटेजेस भी बोल सकते हैं, उसके बारे में भी इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। coupling से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस हैं अलग-अलग टाइप के कपलिंग्स के ऊपर, उसका भी लिंक जो है मैं पूरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं। Gear Coupling हो, स्प्रिंग coupling हो या किसी भी और coupling का हो। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए-नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। Chain Coupling या फिर roller chain coupling flexible type of coupling के अंतर्गत आता है। Chain Coupling या फिर Roller Chain Coupling, जैसे कि नाम से ही क्लियर है, यहाँ पर चैन का मेन रोल है। तो देखिए, ये एक ऐसा coupling होता है जिसमें दो हब होते हैं और दोनों ही हब्स में उसके एंड पर स्प्रॉकेट लगा होता है, ठीक है, जिसमें कि टिथ होते हैं। स्प्रॉकेट कैसा होता है आपको तो पता है, जिसके ऊपर चैन जा करके बैठता है। तो एक हब जो है वो आपका ड्राइविंग शाफ्ट में फिट होता है, जबकि दूसरा हब जो है वो ड्रिवन शाफ्ट में बैठता है। और फिर उन दोनों को जॉइंट करने के लिए चैन को फिट कर दिया जाता है। टू स्ट्रैंड, दो रो, टू रो चैन होता है, यहाँ पे दो रो का चैन होगा, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। दोनों ही हब को, coupling के दोनों ही हब्स को पास में लाया जाएगा प्रॉपर डिस्टेंस मेंटेन करने के बाद में, उसके टीथ के ऊपर में फिर इस चैन को फिट कर दिया जाएगा। तो इस तरह से एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट के में पावर ट्रांसमिट हो रहा है चैन के थ्रू, है ना। आपको बोल्टिंग करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको चैन उसके ऊपर चढ़ाना है और एक पिन से एक पिन जो है उसे लगा देना है, तो आपका Chain Coupling जो है वो तुरंत रेडी हो जाएगा। और ये सूटेबल होता है स्मॉल स्केल पावर ट्रांसमिशन के लिए, यानी कि स्मॉल पावर ट्रांसमिट करने के लिए इस टाइप की coupling को यूज़ करते हैं। हाई पावर के लिए ये एप्लीकेबल नहीं है। तो चलिए इमेज के थ्रू समझते हैं कि Chain Coupling जो है उसके पार्ट्स क्या-क्या होते हैं। देख सकते हैं आप, जैसा कि यहाँ पे हब दिखाया गया है, चैन दिखाया गया है और उसके ऊपर में एक केसिंग फिट होता है, है ना, उसको कवर अप करके रखता है। जैसा ये येलो कलर का जो दिख रहा है वो केसिंग है।
उसके अंदर में देखिए ग्रीस फिलअप करना पड़ता है। ग्रीस को फिलअप करने के बाद में जो इसके कवर्स हैं उसमें भी ग्रीस लगाना है आपको, दोनों साइड में, नीचे वाले पोर्शन में भी और अपर वाले पोर्शन में भी, दोनों हाफ में अच्छे से सफिशिएंट अमाउंट में ग्रीस आपको ल्यूब्रिकेंट जो है वो फिल करना है।
और चैन को चढ़ाने से पहले स्प्रॉकेट के टीथ में भी अच्छे से ग्रीस फिल करना है, उसके बाद चैन चढ़ाना है।
उसके बाद कवर को लगा करके उस पर बोल्टिंग करना है। अब बात करते हैं Chain Coupling के फीचर्स या फिर एडवांटेजेस के बारे में। सबसे पहला फीचर्स है आउटस्टैंडिंग ड्यूरेबिलिटी, यानी कि इस coupling की ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी लंबे समय तक ये चलता है, क्योंकि इसके जो टीथ होते हैं, स्प्रॉकेट के जो टीथ होते हैं वो सरफेस हार्डन से बनाए जाते हैं, जिसकी वजह से इसकी स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी होती है। और साथ में इसके साथ जो चैन यूज़ करते हैं वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग और पावरफुल होता है, जो कि इन स्प्रॉकेट को इंगेज करके रखता है, स्प्रॉकेट के टीथ को, है ना। तो ये ड्यूरेबल होता है। इसका नेक्स्ट फीचर है इजी coupling एंड डीकपलिंग। इसको बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम समय में बहुत जल्दी कपल भी किया जा सकता है और डीकपल भी किया जा सकता है। सिर्फ आपको एक सिंगल पिन को निकालना और लगाना है, जो कि roller Chain का ही पिन होता है। नेक्स्ट फीचर है एब्जॉर्प्शन ऑफ लार्ज मिसअलाइनमेंट्स। तो चैन और स्प्रॉकेट के बीच में काफ़ी ज़्यादा क्लियरेंस होता है यहाँ पर, साथ में जो चैन है उसके कंपोनेंट्स के बीच में भी क्लियरेंस होते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर ओवरऑल क्लियरेंस बहुत ज़्यादा होता है और ये ज़्यादा मिसअलाइनमेंट्स को, लार्ज मिसअलाइनमेंट्स को भी एब्जॉर्ब कर लेता है। ये इसकी सबसे बड़ी खासियत है। नेक्स्ट है इसका models in a wide variety, यानी कि इसके मॉडल्स जो है बहुत सारे वैरायटीज़ में आते हैं। लगभग टोटल आपको 24 मॉडल इसके मिलेंगे, है ना। तो इसमें वैरायटी जो है बहुत ज़्यादा है, आप उसके हिसाब से अपना सिलेक्शन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी हमारी Chain Coupling के ऊपर, जिसे कि Roller Chain Coupling भी कहा जाता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो है वो आपको काफ़ी पसंद आई होगी, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।